हेलो बच्चो कैसे हो आप सब आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे आज फिर एक नई कहानी लेकर आपके सामने आई हूँ क्या आप कहानी सुनना चाहते हैं तो चलिए आज मैं आपको एक बंदर की कहानी सुनाओंगी जो बहुत नटखट था चलिए शुरू करते हैं कहानी एक बंदर था वह बहुत नटखट था सारा दिन उचलकूत करता था सारा दिन मौज उड़ाता और मस्ती करता था उसे केले बहुत पसंद थे और वह खूब केले खाता था एक पेड़ पर चिरिया का घोसला था घोसले को देखकर उसे एक शतानी सूजी उसने पेड़ हिला हिला कर घोसला नीचे गिरा दिया नीचे गिरते ही घोसला तूट गे अपना तूटा हुआ घोसला देकर चिरिया को गुसा आया और वह रोने लगी उसे रोता देख बंदर को बहुत दुख हुआ उसने चिरिया से शमा मांगी और उसने चिरिया का घोसला बनाने में मदद की देख चिडिया खुश हो गई और फिर दोनों में दोस्ती हो गई तो बच्चों इस कहानी से हमें क्या सिक्षा मिली? इस कहानी से हमें यह सिक्षा मिलती है कि हमें बेवज़क किसी को भी परेशान नहीं करना चाहिए धन्यवाद